इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। कैल्शियम जिंक के साथ Powerrich Multivitamin और Multimineral Softgel Capsule प्रतिरक्षा, मजबूत हड्डियों, स्वास्थ्य अनुपूरक और ऊर्जा के लिए मल्टीविटामिन का उपयोग विटामिन प्रदान करने के लिए किया जाता है जो आहार के माध्यम से नहीं लिया जाता है। मल्टीविटामिन का उपयोग बीमारी, गर्भावस्था, खराब पोषण, पाचन विकारों और कई अन्य स्थितियों के कारण होने वाली विटामिन की कमी यानी कि विटामिन की कमी को प्रबंधित करने के लिए भी किया जाता है। यह आपकी हड्डियों को मजबूत रखने में मदद करता है और ऑस्टियोपोरोसिस से बचाता है। कैल्शियम का उपयोग हड्डियों के निर्माण और उन्हें स्वस्थ बनाए रखने के लिए किया जाता है। इसके अलावा कैल्शियम शरीर में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्योंकि यह तंत्रिकाओं, कोशिकाओं और मांसपेशियों के सामान्य कामकाज के लिए आवश्यक है। हमारा शरीर कैल्शियम को दो स्रोतों में से एक से प्राप्त कर सकता है, अर्थात भोजन, आहार या हड्डियों से। जब भोजन आपके शरीर की कैल्शियम आवश्यकताओं को पूरा करने में विफल रहता है तो यह इसे आपकी हड्डियों से उधार लेता है। यदि लंबे समय तक ऐसा होता रहे तो इससे हड्डियों का नुकसान होता है। इस कैप्सूल में मौलिक कैल्शियम और विटामिन डी तीन का संतुलित मिश्रण है। जहां हड्डियों को मजबूत रखने के लिए कैल्शियम आवश्यक है, वहीं विटामिन डी शरीर को कैल्शियम और फास्फोरस को अवशोषित करने में मदद करता है। मजबूत हड्डियों के निर्माण के लिए विटामिन डी, कैल्शियम और फास्फोरस की सही मात्रा होना महत्वपूर्ण है। कैल्शियम हृदय के लिए भी आवश्यक है और रक्त के थक्के जमने में सहायता करता है। ये खनिज ऑस्टियोपोरोसिस को प्रबंधित करने और गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं में कैल्शियम की कमी को रोकने में भी मदद करता है। शरीर में विटामिन डी तीन का प्राथमिक कार्य हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखना है। यह आंत में कैल्शियम के अवशोषण को सुनिश्चित करके और हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक दो खनिजों, कैल्शियम के पर्याप्त स्तर को बनाए रखकर ऐसा करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, दैनिक आवश्यक विटामिन, मल्टीविटामिन और विटामिन सी, विटामिन डी और जिंक जैसे खनिज बार बार होने वाली बीमारी को रोकने के लिए प्रतिरक्षा में सुधार करने में मदद करते हैं। दो, प्राकृतिक जिनसेंग और मैग्नीशियम मानसिक सतर्कता और एकाग्रता को बढ़ाते हैं और तनाव को प्रबंधित करने की क्षमता को बढ़ाते हैं। तीन, इसके प्रमुख तत्व प्राकृतिक जिनसेंग, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और आयरन दैनिक ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने और दिन भर की थकान से लड़ने में मदद करते हैं। चार, तंत्रिका तंत्र की सामान्य कार्यप्रणाली को बनाए रखने में सहायता करता है।
पाँच, विटामिन बी बारह यानी कि कोबालामिन तंत्रिका तंत्र को मजबूत करने में मदद करता है और डीएनए संश्लेषण और परिपक्वता का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ये होमोसिस्टीन को मैथियोनिन में परिवर्तित करने में मदद करता है, जो हृदय की रक्षा के लिए आवश्यक है। छह, फोलिक एसिड लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में विटामिन बी बारह के साथ मिलकर काम करता है। सात, मांसपेशियों का स्वास्थ्य पैरों की ऐंठन से राहत देता है और मांसपेशियों को व्यायाम से होने वाले नुकसान से बचाता है। आठ, त्वचा का स्वास्थ्य त्वचा को पावर रिच कैप्सूल से होने वाले नुकसान से बचाता है। नौ, यह एक आहार अनुपूरक है जो हड्डी और जोड़ों के स्वास्थ्य का समर्थन करता है। दस, ओवरडोज के लक्षणों में गैस्ट्रिक गड़बड़ी, सिरदर्द और हृदय गति में वृद्धि शामिल हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।